नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Khabar का news bulletin और मैं हूं आपके साथ सुरभि राजपूत। दिल्ली के अलीगढ़ में एक चार्टर्ड प्लेन हादसे का शिकार हो गया। प्लेन बिजली के तारों में उलझकर जमीन पर आ गिरा। गनीमत इस बात की रही कि इस प्लेन में सवार सभी छह लोग सुरक्षित हैं। तो वहीं क्रैश होते ही प्लेन में आग भी लग गई, जिसे काफी मशक्कत के बाद बुझाया गया। मंगलवार की सुबह लैंडिंग करते वक्त प्लेन हादसे का शिकार हो गया। विमान में दो पायलट समेत छह लोग सवार थे। जिस वक्त प्लेन लैंड कर रहा था तभी बिजली के तारों से उलझ गया और रनवे के पास ये हादसा हो गया। हरियाणा में चुनाव की हलचल शुरू हो गई है। सीएम मनोहर लाल खट्टर पांच साल से सरकार चला रहे हैं। खट्टर जन आशीर्वाद यात्रा पर निकले हुए हैं, सरकार के कामों की जानकारी दे रहे हैं और अपने लिए वोट मांग रहे हैं। तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 सितंबर को रोहतक में खट्टर की यात्रा में शामिल होंगे। पीएम मोदी जन आशीर्वाद यात्रा के समापन कार्यक्रम को भी संबोधित करेंगे। फ्रांस के बियारित्ज शहर में पीएम मोदी और ट्रंप आमने सामने हुए तो ट्रंप को जवाब भी मिल गया कि वो कश्मीर पर मध्यस्थता की कोई हरकत ना पालें, क्योंकि ना उसकी जरूरत है और ना ही वो पूरी होगी। पीएम मोदी ने कहा है कि हम दुनिया के किसी तीसरे देश को कष्ट नहीं दे सकते हैं। इसके बाद तो जैसे ट्रंप समझ ही गए कि उनका झूठ पकड़ा गया है और इसलिए अपनी मध्यस्थता की पेशकश छोड़ी और तुरंत पलटी मारते हुए नजर आए। विकास और अर्थव्यवस्था को रफ्तार मिलने वाली है। रिजर्व बैंक अपने सरप्लस से सरकार को एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए देने का फैसला किया है। केंद्र की सरकार को रिजर्व बैंक से मिलने वाली है ये रकम, अब तक की सबसे बड़ी मदद। पूर्व आरबीआई गवर्नर विमल जालान की कमेटी सिफारिशों पर अमल करते हुए आरबीआई ने बीते सोमवार को ये बड़ा फैसला लिया है। पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उनके घर जाकर उनको श्रद्धांजलि दी। पीएम मोदी ने अरुण जेटली के परिवार से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना दी है। जेटली के निधन के दौरान प्रधानमंत्री तीन देशों के दौरे पर थे। पीएम मोदी ने अरुण जेटली की पत्नी संगीता जेटली और बेटे रोहन जेटली से फोन पर बात की थी। इस बातचीत के दौरान ही संगीता जेटली से पीएम मोदी ने अपना दौरा जारी करने के लिए कहा था। पीएम मोदी से पहले गृह मंत्री अमित शाह भी जेटली के घर पहुंचे थे। पीएम मोदी और अमित शाह के दौरे से पहले सुरक्षा व्यवस्था बेहद कड़ी कर दी गई थी। अभी के लिए news bulletin में मुझे दीजिए इजाजत। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Live Khabar.